Hello, welcome to my channel Anganwadi Saheli ICDS. आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं आज आपको बताऊंगी कि हम पीटीए में बेनिफिशरी की ekyc को हम कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम पीटीए को ओपन करेंगे, उसके बाद बेनिफिशरीज पे जाएंगे। मान लीजिए हमें बेनिफिशरी में जिस किसी की भी प्रेग्नेंट हो चाहे लैक्टेटिंग हो, जिस बेनिफिशरी की हमें ekyc को करना है तो हम डायरेक्ट उस पर बेनिफिशरी पर हम क्लिक करेंगे। ये देखिए, जैसे प्रेग्नेंट है और मैंने इसकी ekyc करनी है तो ये देखिए कंप्लीट ekyc जो सबसे नीचे ब्लू कलर के बॉक्स में है, इस पर क्लिक करके हम बेनिफिशरी की ekyc को कंप्लीट कर सकते हैं। अदरवाइज़ एक और ऑप्शन है, ये देखिए यहाँ पर शो होगा वो होम पेज पर ही एक्शन सेंटर में beneficiary eKYC, यहाँ से भी हम अपने बेनिफिशरी को ढूंढकर उनकी ekyc को कंप्लीट कर सकते हैं। मान लीजिए अब मुझे जैसे कि इसी किसी बेनिफिशरी की प्रेग्नेंट की ekyc करनी है, तो हम जैसे कि इस प्रेग्नेंट की ekyc करनी है तो मैं कंप्लीट ekyc को करूँगी। उसके बाद ये कंफर्मेशन का नोटिफिकेशन आएगा, उसमें लिखा हुआ है use the same Aadhaar number as on beneficiary's profile to complete the eKYC process. eKYC को प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए हमें सारी डिटेल जो आधार नंबर पर है वही इसमें पुट करनी होगी। उसके बाद है once the eKYC details are saved you can't you can't modify them later. आपकी जो भी ekyc में डिटेल्स जो हैं सेव हो चुकी हैं वो आप बाद में उसको चेंज नहीं कर सकते। और अगर आप इससे सहमत हैं, एग्री हैं, तो आपको कंफर्म एंड प्रोसीड इस पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद बेनिफिशरी का आधार नंबर यहाँ पर हमें डालना पड़ेगा। अभी मैं डाल के दिखाती हूँ आपको। आधार नंबर को फिल करने के बाद नीचे जो कैप्चर इमेज है उसमें जो लिखा हुआ है वो एज it is हमें कैपिटल लेटर है तो कैपिटल में, अदरवाइज स्मॉल है तो स्मॉल लेटर्स में हमें टाइप करना है और उसको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट होने के बाद बेनिफिशरी के पास जो आधार रजिस्टर्ड से लिंक होगा फ़ोन नंबर, उसी पर ओटीपी जाएगा और हम उस ओटीपी को यहाँ पर जो है टाइप करेंगे। अब जो भी ओटीपी आया होगा वो हम इसको यहाँ पर टाइप कर लेंगे। अब हम उसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू होने के बाद ये लोडिंग हो रहा है पेज, आपको कुछ नहीं करना, आपको जस्ट वेट करना है। ये देखिए ऑप्शन आ, उसका जो आगे का पेज है वो खुल चुका है। उसको हम अलाउ पर करेंगे। अलाउ करने के बाद इसकी जो ekyc है, देखिए ekyc request successfully submitted, यह आपकी ekyc जो है कंप्लीट हो चुकी है।
और आप गो बैक का प्रेस कर देंगे। वो बेनिफिशरी अब यहाँ से हट गई होगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ बेनिफिशरी में उसके डिटेल कैसे शो होंगी। यहाँ से आप उस बेनिफिशरी का जिसका हमने ekyc किया था उस पर क्लिक करेंगे और ये नीचे देखेंगे ekyc ग्रीन कलर के कंप्लीट में डबल टिक आ चुका है। जैसे हमारी ekyc हुई थी वैसे सेम हमें बेनिफिशरी की भी, सभी बेनिफिशरी की जो है ekyc को कंप्लीट करना है। होप आपको ये छोटी सी वीडियो में समझ में आया होगा कि कैसे हमें बेनिफिशरी की ekyc करनी है। इसी तरह मेरे वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको नई नई वीडियो में नई नई चीज़ें आपको बताती रहूँगी। Thank you.